जय हिंद दोस्तों, ALLINDIANJOBS में आपका स्वागत है। तो बड़ी खुशी की बात है कि Bihar Police नया भर्ती निकाल चुका है। आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा कि Bihar Police की नई भर्ती आ चुकी है। लेटर संख्या आपको यहाँ दिख रहा होगा पाँच दो हज़ार बीस, लेटर संख्या यानी विज्ञापन संख्या। इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड बता दूं, पिछले भी भर्ती की सारी अपडेट आप तक हम पहुंचाते आ चुके हैं और ये नई भर्ती आ चुकी है Bihar Police की। अगर आप इसको फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे और बेल आइकन भी दबा दे, जिससे हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड, इसकी डिटेल्स की ओर चलते हैं। कोई भी डाउट हो कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप लिख कर पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले बता दें, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं तो कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिखना ना भूलें, जिससे एक भारतीय होने के नाते हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि जय हिंद जरूर लिखें, जय हिंद जरूर लिखें। एक बार और मैं बोल दिया। चलिए अब इसकी डिटेल्स की ओर चलते हैं, आपको एक एक चीज़ इसमें क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, आपके डिस्प्ले पर खुल चुका है ये Bihar Police की ऑफिशियल साइट से नोटिफिकेशन जो डाउनलोड हुआ है, इसी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे। ये ऑफिशियल साइट है, आपको ये लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आइकन बटन में भी मिल जाएगा। इससे रिलेटेड वीडियो आपको हर वीडियो आप तो अगर पहुंचना चाहता है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा। तो यहाँ आपको दिख रहा होगा Bihar Police, बिहार सैन्य पुलिस विशेष की भर्ती है आपको सिपाही पदों के लिए, ठीक है। रिक्त पुरुष और महिला उम्मीदवार दोनों के लिए ये नियुक्ति होने वाली है। इसका अप्लाई आज से शुरू हो चुका है और ये चौदह बारह दो हज़ार बीस तक आपका अप्लाई होगा। इससे पहले मैं बता दूं, चौदह बारह दो हज़ार बीस से पहले आपको ये अप्लाई कर देना है, अप्लाई कर देना है। इसलिए मैं डेट को हाईलाइट कर देता हूं कि आपको कोई दिक्कत नहीं आए। विज्ञापन संख्या आपको पहले ही बता चुका हूं। टोटल पोस्टों की संख्या आपको 8,415 पोस्ट रखे गए हैं, जिसमें आपकी वेतन जो होगी लेवल थर्ड की होगी। इसमें आपको 21,700 से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक रहने वाली है। और ये बता दें आपको, ये आपकी ऑनलाइन भरने की अंतिम तिथि भी आपको मैं बता दिया हूँ। ऑनलाइन भरने की तिथि आपको यहाँ शो कर रहा होगा। ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि आपको तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस से आपको आरंभ हो चुका है, हो जाएगा, जिसको आपको फॉर्म तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस से आपको अप्लाई हो जाएगा। उस दिन आपको हाउ टू अप्लाई का वीडियो अपलोड किया जाएगा। आपको फॉर्म किस प्रकार भरना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स उसमें लगेंगे, आपको ए टू जेड उसमें बताया जाएगा। तो फ्रेंड, चैनल पर बने रहे और अपडेट मिलता रहे और आप कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। अब बात करते हैं आगे की ओर, ये सब प्रक्रियाओं को छोड़ते हुए अब अब बात करते हैं सबसे पहले यहाँ को कॉलम संख्या सात से, ठीक है, कि ट्वेल्थ पास आपको होना चाहिए। लिखित परीक्षा आपकी सौ मार्क्स की होगी, जिसमें आपको यहाँ आठ नंबर में आपको लिख दिया है कि कम से कम आपको तीस अंक लाइएगा, तभी आप इसमें सफल हो जाएँगे। तो तीस अंक ओनली फॉर पास के लिए रखा है गया और फिजिकल्स में आपको आने के लिए आपको मेरिट लिस्ट में आने के लिए आपको सबसे पहले बता दूँ, आप 80 के आसपास सोचें तभी आपकी फिजिकल्स में आ सकते हैं। इस बार कि आपको मैं बता दूँ, पिछली बार भी 80 के आस पास के इसके कट ऑफ रहे थे जो फिजिकल्स के लिए होते हैं। तो दो घंटे का समय रहेगा आपके एग्जाम के लिए। इसका सिलेबस आपको अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आपको सिलेबस मिल गया है तो मैं बता दूँ, आपको वीडियो ज़रूर में देखिए, वीडियो सिलेबस का भी अपलोड जल्द ही कर दिया जाएगा। मैं बता दूं आपको 30 परसेंट में आपको 100 में से 30 अंक लाना अनिवार्य है, तभी आप इसमें पास हो सकते हैं। लेकिन फिजिकल्स के लिए आपको 80 के आसपास मार्क्स लाएंगे तभी आपको सिलेक्शन फिजिकल्स के लिए बुलाया जाएगा। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा की। जो लिखित परीक्षा जो रखी गई है, जो आपको मेधा सूची नहीं बनेगी। मैं पहले ही बता दूं, फिजिकल्स पर इसकी मेरिट होगी, ठीक है। लिखित परीक्षा पर आपकी मेधा सूची नहीं बनेगी। कॉलम नंबर दस आपको बहुत ध्यान से पढ़ना होगा कि इस पर मेधा सूची नहीं बनेगी, आपको लिखित परीक्षा पर मेधा सूची नहीं बनेगी। मैं इस बात को बार बार दोहरा रहा हूँ, फिजिकल्स पे आपके मेरिट बनने वाले हैं। अब बात करते हैं इसके आगे के प्रोसेस के, जो आपको कैसे मैं बता दूं, आपको एक आठ दो हज़ार बीस से पहले इस, इस डेट से पहले आपको टेन प्लस टू क्वालिफाई कर चुके हैं, यानी उत्तीर्ण, यानी पास हो चुके हैं, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं फिल कर सकते हैं। ये सबसे बड़ी बात निकल के आई है कि एक आठ दो हज़ार बीस से पहले आपका ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। चलिए अब आगे की ओर बात करते हैं। आगे की ओर बात करने से पहले एक और यहाँ चीज़ आ गया कि आपका मैट्रिक्स में जो डेट ऑफ बर्थ रहेगा उसी के अनुसार आपका डेट ऑफ बर्थ इसमें सिलेक्शन में आएगा, ठीक है। तो सामान्य वर्गों के लिए 18 से 25 वर्ष रखा गया है पुरुष और महिलाओं के लिए, ठीक है। आपको यहाँ दिख रहा होगा पिछड़े वर्ग के लिए 18 से 27 रखे गए हैं, पिछड़े एवं अत्यंत पिछड़े वर्ग के कोटि के लिए 18 से 28 रखा गया है। आपको यहाँ साफ-साफ दिख रहा होगा। अब बात करते हैं आगे की ओर। इसमें आपको अनुसूचित और अनुसूचित जनजाति के लिए आपको 18 से 30 वर्ष रखा गया है। साथ ही आपको इसमें पाँच वर्ष छूट और आपको मिल जाएंगी जो बिहार सरकार द्वारा मिलती है। तो फ्रेंड, आपको टेंथ पास में जो आपका डॉक्यूमेंट्स में डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ से इस प्रक्रिया में चलनी है। तो अब बात करते हैं आगे के हाइट और वेट और चेस्ट के बारे में। जो आपको ऊंचाई के बारे में बात कर ले, आपकी हाइट के बारे में बात कर ले, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहने वाली है। किसकी? सामान्य वर्ग और पिछड़े वर्ग के पुरुषों के लिए। अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए आपका 160 सेंटीमीटर रहने वाली है। अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजाति के लिए आपको 160 सेंटीमीटर रहने। तो मैं बता दूं, इसमें साफ साफ बात निकल के आई है, ओबीसी और जनरल कैंडिडेटों के लिए एक सौ पैंसठ है और किसी कैंडिडेटों के लिए 160 सेंटीमीटर रखा गया है। और मैं एक और बात बता दूं, सभी महिलाओं, किसी भी कैटेगरी की महिला है, उनके आपका एक सौ पचपन सेंट एक सौ पचपन सेंटीमीटर आपका रखा गया है। और बात करते हैं चेस्ट की, जो आपको 81 से सिक्स एटी सिक्स रहना है, जो आपको मिनिमम 81 रखना पड़ेगा और फुलाकर 86 करना पड़ेगा। ये प्रक्रिया सभी में होगी। और फिर यहाँ आ जाते हैं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए आपको बेनिफिट में निकल के आया है 79 होना चाहिए और सेवन और 84 होना चाहिए। चेस्ट आपका नॉर्मल 79 और 84 होना चाहिए। अब बात करते हैं आगे, महिलाओं का वजन कम से कम 48 केजी होना चाहिए, नहीं तो इससे कम नहीं होना चाहिए। अब बात करते हैं इसकी परीक्षा किस प्रकार होगी। जो परीक्षा होगी दो घंटों की परीक्षा होगी। टोटल क्वेश्चनों की संख्या सौ रहेंगे, आपका एक क्वेश्चन एक मार्क्स रहेंगे। ये एग्जाम ऑफलाइन होने वाली है, ओ एम आर सीट के अनुसार होगी। इसमें हम आपको मैं बता दूं, ये ओ एम आर सीट आपको चार ऑप्शन वाली होती है, जिसमें से एक सही क्वेश्चन को रहता है उसको ही घोला गोल करना पड़ता है। ठीक है, ऑनलाइन एग्जाम में आपको क्लिक करना पड़ता है, इसमें आपको रंगना पड़ता है। चलिए अब बात करते हैं आगे की ओर से, जो सिलेबस रहेंगे वो आपको अलग से मैं प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो में आपको सिलेबस की पूरी डिटेल्स नहीं दूंगा, मैं पहले बता दिया हूँ। सिलेबस को आपको किस किस चैप्टर से क्वेश्चन आने वाले सारे डिटेल्स आपको उसी वीडियो में मिल जाएंगे। अब द्वितीय चरण में आपको फिजिकल्स होंगे, जो फिजिकल्स के लिए भी अलग से वीडियो बनेगा। आपको इस वीडियो में भी मैं बता दूं कि फिजिकल्स के लिए भी अलग वीडियो आपको प्रोवाइड कर दे, मैं आपको इस दिखला देता हूं, इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। लेकिन फिजिकल्स के लिए भी हमने आपको अलग से वीडियो बनाएंगे। और किस कैटेगरी में कितने सीट है आपको ये मैं ज़रूर दिखला देता हूँ। आपको यहाँ जूम करके सामान्य वर्गों में तीन हज़ार चार सौ उनसठ है आपको अतिरिक्त रूप से कमज़ोर वर्गों के लिए 842 है, अनुसूचित जाति के लिए 1307 है, अनुसूचित जनजाति के लिए बिरासी सीट है और अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए 1470 है और पिछड़े वर्ग के लिए 980 है और पिछड़े वर्ग महिलाओं के लिए 245 है। टोटल आपको 8415 रिक्त पद हैं। अब बात करते हैं आगे के डिटेल्स के लिए जो आरक्षण मिलते हैं जो आपको मिलते आएंगे। अब बात करते हैं जो पहले से होमगार्ड हैं उनको भी इसमें 50% आपको आरक्षण मिलने वाली है। महिलाओं को भी आपको इसमें आरक्षण जो पिछले भर्ती से मिलती आ रही है उसको भी मिलेंगे, जिसके आपको पोता पोती नाता नातिन जो आप रिलेशन में आते हैं, जो बिहार के स्वतंत्रता सेनानी होते हैं, उनको भी छूट मिलने वाली। जो छूट की प्रक्रिया है आपको मैं पहले बता देता हूँ इस भर्ती में। और आपको बस सिलेबस और कट ऑफ, सिलेबस और फिजिकल्स के वीडियो आपको बाद में अपलोड किया जाएगा। इस वीडियो के बाद ही आपको अपलोड ऑनलाइन कब से करना है तिथि ये आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ। और अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात, आपको साढ़े चार सौ रुपया लगने वाली है। आपको मैं बता दूँ जनरल और बीसी को साढ़े चार सौ रुपये लगने वाली है और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आपको एक सौ बारह रुपया लगने वाला है। और आगे की ओर चलते हैं और आगे की क्या डिटेल्स निकल के आई है मैं देखते चलता हूँ। ऐसी कोई खास अभी अपडेट नहीं निकल के आई जो हम आपको बताएं। ये डिटेल्स आपको एक एक में यहाँ दिखला दिया। इसके बाद भी अगर इसमें कोई डाउट आपको आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो। एक और यहाँ चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट ये मैं दिखला दूँ कि किस ज़िले में कितनी भर्तियाँ हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। पटना, नवादा, भोजपुर, रोहतास, कैमूर, गया, औरंगाबाद, नवादा। आप यहाँ टोटल आपको मैं कितने जोनों में चौंतीस जिलों की इसमें दिया गया है। तो मैं बता दूं आपको इससे रिलेटेड आपको सारे वीडियो मिलते रहेंगे। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछे। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।